जब से इस कोरोना वायरस ने पैर पसा रहे हैं तब से ही सोशल डिस्टेंसिंग की बात कही जा रही है सरकार द्वारा एक एडवाईजरी जारी की गई है और उसके मताबिक नियम और काईदे लागो किये गए हैं जिसको फॉलो करते हुए आपको कोई भी काम करना है और इन सब में सोशल डिस्टेंसिंग पर सबसे ज़ादा जोड दिया जा रहा है लेकिन हाल ही में एक ऐसी कबर सामने आई है जो थोड़ी हैरान करने वाली है एक ऐसी स्टड़ी सामने आई है जो ये कहती है कि कोरोना से बचने के लिए दो मीटर की दूरी ना काफी है क्योंकि इनसान की लार की बूंदे कम गती वाली हवा में भी कुछ नहीं तो 6 मीटर तक ट्रैवल तो करती ही है American Institute of Physics की स्टड़ी के मताबिक जब हवा की गती शुनी होती है तब लार के करने जादा दूर ट्रैवल नहीं कर पाते ये मुश्कित से 2 मीटर ही ट्रैवल कर पाते है जो सोशल डिस्टेंसिंग के हिसाब से ठीक भी है लेकिन जब हवा की गती 4 किलो मीटर से 15 किलो मीटर प्रती घंटा के रफतार से चलती है तब ये लार के करने दूर तक जा सकते हैं जो की सोशल डिस्टेंसिंग के लिए सही नहीं है क्योंकि हवा की स्पीड के साथ लार के ये करन सिर्फ 5 सेकंड के अंदर ही 6 मीटर तक ट्रैवल कर सकते हैं जो की नुकसान दायक हो सकता है स्टडी में ये भी पता लगाया जा रहा है कि जब आदमी खासता या चीकता है तो उसके मुझ से निकलने वाली बूंदे कितनी दूर तक जा रही है और हवा में जाकर कैसा रियक्ट कर रही है लेकिन फिलहाल इस स्टडी में जो सामने आया है कि हवा की स्पीड के साथ लाड़ 2 मीटर से जादा ट्रैवल कर सकती है तो ऐसे में सोशल डिस्टैंसिंग के लिए लागू किये गए नियम जो कि 2 मीटर की दूरी रखना है वो थोड़ा गलत साबित हो सकता है हाला कि अभी भी इस पर रिसर्च की जा रही है और सभी चीजों को सोशल डिस्टैंसिंग के नुसार समझने की कोशिश हो रही है